दिल्ली एंसियार में बारिश के थमते ही एक बार फिर से सर्वी का कहर शुरू हो गया है मौसम विबाग के अनुसार आज दिल्ली में कोल डेई रहने का अनुमान है इसके लिए येलो अलर्ट जारी करते वे कडाके की सर्दी पढ़ने की संभावना जताई गई है अधिक्तम और नियूंतम तापमान में गिरावट होने की वज़ा से दिल्ली में ठंड की दिन की स्थिती बनी हुई है आज सुबा के समय मध्यम स्तर पर कोरा चाय रहने का अनुमान भी जताया गया था आयमडी के मुताबिक बरफिली हवाव की वज़ा से कडाके की सर्दी पढ़ेगी गौरतलब है कि जब मैदानी इलाकों में नियूंतम तापमान दस से कम और अधिक्तम तापमान समानने से साड़े चार डिगरी सेल्सियस कम दर्ज होता है टप थंड़ेट दिन की गोशना की जाती है 27 जनवरी से मौसम में सुधार हो सकता है इसे पहले बीते 24 गंटों में हवा में नमी कस्तर 78 से 100 फिस्दी तक दर्ज किया गया वहीं बीते 2 दिनों में दिल्ली में रविवार सुभा तक 88.2 मिलिमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है जो बीते 122 सालों में जनवरी में सबसे अधिक है इसे पहले 1989 में 89.3 मिलिमीटर बारिश दर्ज भी दी दिल्ली में रविवार को नियूंतम ताकमान समाने से 3 डिगरी जादा 10 डिगरी सेल्सियस जबकि अधिकतम ताकमान समाने से 6 डिगरी कम 14.9 डिगरी सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया वही आज दिल्ली में अधिक्तम तापमान 16 डिग्री सेल्सियस और 99 तापमान 7 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की संभावना है आज cold day रहेगा, पूरा हफ्ता कोरा चाया रहेगा वही आने वाले दिनों में हल्की धूप भी निकलने की संभावना है हफ्ते के अंध तक दिल्ली में अधिक्तम तापमान 18 और निउन्तम तापमान 7 डिग्री सेल्सियस तक पहुँचने का अनुमान है वही नोडा में आज अधिक्तम तापमान 19.1 डिग्री सेल्सियस और निउन्तम तापमान 11.4 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है नौईडा में आज धूप निकलने की संभावना है और पूरे हफ़ते मौसम ऐसा ही बना रहना सकता है वही सुबा में कोरा देखने को मिल सकता है आज गुरू ग्राम में बादल चाहे रहेंगे इसके बाद पूरे हफ़ते मौसम साफ रहेगा सुबा में कोरे का प्रोकॉप देखने को मिल सकता है वही इस सब्ता की अंध तक गुरू ग्राम में अधिकतम तापमान 19 और निउंदम तापमान 6 डिगरी सेल्चियस तक पहुँचने की संभावना है ट्री प्रोकॉण कि अवर सेल्आ य। तेखने की स्क्वश्ब मेंगे जही इस संभावना आपमान 11 और प्रोकॉण झाल्मो Almostopus सब्सक्त्त्तक समाल झाल्सबंदम